Advance tool command, इसका यूज हम सभी करते हैं और करना भी चाहिए। इसका यूज साइकिल टाइम को कम करने के लिए किया जाता है। दूसरी बात, एक टूल जब अपना काम करके ख़त्म करता है, उसके बाद जब दूसरे नंबर की टूल की बारी आती है तो पहला टूल स्पिंडल के अंदर जाएगा और दूसरा टूल स्पिंडल से बाहर आएगा। तो इस बीच में जो टाइमिंग लगता है lump sum three to five seconds, इसको कम करने के लिए Advance Tool Command का यूज करते हैं। ठीक है, Advance Tool Command का यूज करते हैं। ठीक है, कहाँ पर करते हैं प्रोग्राम में? जैसे आपने रेफरेंस पॉइंट दिया, क्या दिया? रेफरेंस पॉइंट आपने दिया G zero, G ninety one, G twenty eight, Z zero point zero. आपने टूल कॉल किया एम सिक्स टी वन। ठीक है, इसके बाद आपको दो नंबर का टूल कॉल करना है। आप ये चाहते हैं कि जब हम ये प्रोग्राम पूरा कम, ये प्रोग्राम कंप्लीट करेंगे तो जब M six, M six, oh sorry, M six T two का जब ये नंबर आए तो एडवांस में ये टूल आ जाए, ताकि जब ये प्रोग्राम एंड हो तो तुरंत दो नंबर टूल मशीन कॉल करे। उसके लिए आपको यहाँ पर टी टू कमांड का यूज करना पड़ेगा, यानी बोले तो टूल नंबर दूसरा, इसके साथ में एम सिक्स नहीं लगाया जाता है। और ठीक जो आप टूल यूज करते हैं उसके ठीक नीचे एडवांस टूल जो भी आप कॉल करना चाहें वो आप लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने दो नंबर का टूल लिया, अगर आपको टूल नंबर टेन कॉल करना है तो आप इसके जगह पे आप T ten end of block लिख सकते हैं।
तो इससे क्या होता है, पहला टूल स्पिंडल के सॉरी, पहला टूल मैगजीन के अंदर जाना और मैगजीन के अंदर जाने के बाद दूसरा टूल मैगजीन से बाहर निकलने के समय को कम कर देता है। क्योंकि जब एक नंबर टूल मैगजीन के अंदर जाता है और दूसरा टूल जब ये मशीन सर्च करता है ना, इस सर्चिंग में टाइम लगता है। तो यह जब Advance Tool Command का यूज करते हैं तो यह सर्चिंग जब हमारा पहला प्रोग्राम चल रहा होता है उस बीच में एडवांस का काम मशीन कर लेती है और इसको सर्च करके रखती है। जैसे ही ये एक नंबर टूल मैगजीन के अंदर जाएगा तुरंत दो नंबर टूल मैगजीन से बाहर हो जाता है। कब? जब हम ये कमांड का यूज करते हैं तब। जब हम नहीं करते हैं तो जो टाइम आपका लग रहा है वह कहाँ लगेगा? सर्चिंग में। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। कभी-कभी छोटे-छोटे वीडियो बनाने चाहिए क्योंकि बहुत ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जिनको लंबा वीडियो पसंद नहीं होता है, तो उसके लिए कभी-कभी छोटा वीडियो भी बनाना चाहिए, है ना फ्रेंड्स। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो लोग नए हैं हमारे चैनल पर नए हैं तो हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो भी हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहले हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उन तक पहुँचे। ठीक है दोस्त, थैंक यू।